ओके, Marvel की तरफ से एक New Series आई है या टीवी शो कह लो जो Marvel स्पॉटलाइट का हिस्सा है। Marvel स्पॉटलाइट यानी इस सेक्शन में जो सीरीज बन रही है वो किसी इंडिविजुअल कैरेक्टर की कहानी को रिप्रेजेंट करती है, जहां कैरेक्टर ड्रिवन स्टोरी शोकेस की जाती है एंड जो Marvel के बाकी फिल्म्स या सीरीज से थोड़ी डार्कर साइड में होती है। एंड ये जो Echo शो आया है वो भी बाकी Marvel स्टोरी से डार्कर साइड है एंड इवन 16 प्लस की ratings के साथ रिलीज हुई है। तो कैसा है ये शो, आइए बात करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। Echo शो के हैं टोटल पांच एपिसोड्स, जहां हर एपिसोड का एवरेज ड्यूरेशन 35 से 40 मिनट का है, जहां हमें माया लोपेज यानी कि Echo की कहानी समझाई जाएगी और Kingpin से उसका रिश्ता क्या था, Kingpin की छोटी सी बैक स्टोरी, माया की बैक स्टोरी एंड कैसे वो अपने एंसेस्टर से कनेक्ट करती है, वो सब आप इस सीरीज में देखोगे। अब जब इसका ट्रेलर आया था तो बड़ी ही आसानी से हमारा उल्लू काट दिया गया था कि भाई लोग आपको इसमें Dare Davil भी दिखने वाला है, उसके अच्छे खासे फाइट सीन्स भी होंगे वगैरह वगैरह। लेकिन पहले ही एपिसोड में Dare Davil की झलक दिखाकर खत्म कर दिया गया। इवन हॉकाई भी आपको देखने को मिलेगा, बट उसके लिए आपको हॉकाई सीरीज जो आई थी वो भी देखना जरूरी है, क्योंकि फर्स्ट एपिसोड या इवन दूसरा भी कनेक्ट करता है हॉकाई की स्टोरी से। उस सीरीज के लिटरली कुछ एक सीन्स उठाकर एज it is इस सीरीज में दिखाए और बखूबी जोड़े भी गए हैं ताकि दोनों में एक लिंक क्रिएट हो सके। अब क्योंकि इस शो को 16 प्लस की ratings मिली है तो मुझे लगा था कि बस इसमें खून खराबा वगैरह होगा, इसीलिए 16 प्लस है। लेकिन फर्स्ट एपिसोड शुरू होते ही कुछ नंगू पंगू लोग आपके सामने दिखाई देते हैं एंड जिस तरीके से उन्हें शोकेस किया जा रहा था, मैंने डबल चेक किया कि भाई मैं Marvel का ही शो देख रहा हूं या गलती से कुछ और लग गया है, बट वो scene throughout the end of the series काफी अच्छे से कनेक्ट किया गया है, thank God. जहां पर्टिकुलरली आपको इस सीरीज में माया के एंसेस्टर्स की स्टोरी दिखाई गई है, जहां पांच जनरेशंस पहले जाकर स्टोरी शुरू होती है। इवन पूरे शो के अगर हर एपिसोड के नाम भी देखोगे तो वो हर नाम माया के एंसेस्टर्स के मेन लेडी का होता है एंड लास्ट एपिसोड का नाम खुद माया है। यानी Marvel वांट टू शोकेस के पीढ़ी दर पीढ़ी जो पावर्स माया के एंसेस्टर्स के पास थी वो अब माया के थ्रू आगे बढ़ेगी। एक्टिंग वाइज तो शो में हर किसी ने बढ़िया काम किया है, but the lead characters like Kingpin जबरदस्त, जो कि एब्सोल्युटली टकला है। आप नहीं चाहोगे कि आप भी उसकी तरह हेयर फॉल का शिकार बन जाओ। वैसे आजकल इंडिया में लोग हेयर फॉल की समस्या से लड़ रहे हैं, जिसकी सात स्टेजेस होती है, और अगर आप पहले चार स्टेजेस के अंदर हो तो मैन मैटर्स करेगा आपकी हेल्प, जो बनाता है आपके लिए एक personalised solution depending on the root cause of your problem. जैसे मैन मैटर्स का India's first ever advance hair serum roll on. इसके क्लिनिकली प्रूवन एक्टिव इंग्रेडिएंट्स आपके हेयर ग्रोथ को बूस्ट करके हेयर फॉलिकल्स को भी रीजनरेट करने में मदद करते हैं। ऊपर से ये 100% अल्कोहल फ्री भी है। आपको इस रोल ऑन को डायरेक्टली आपके अफेक्टेड एरिया पर एक एमएल खत्म होने तक अप्लाई करना है। मैन मैटर्स पर आप free hair test and doctors के साथ फ्री कंसल्टेशन करके अपने हेयर लॉस के स्टेज को जानकर उसका ट्रीटमेंट ले सकते हो। ये प्रोडक्ट मैन मैटर्स के वेबसाइट एंड ऐप पर अवेलेबल है एंड मेरे डिस्क्रिप्शन के लिंक से मैन मैटर्स का ऐप डाउनलोड करके प्रोडक्ट परचेस करने पर आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो जाइए और अपने बालों का ख्याल रखिए। Kingpin भी यूज कर लेता तो भला हो जाता उसका। लेकिन सर पे बाल हो ना हो, एक्टिंग जिस तरीके से की है बंदे ने, थैनोस लेवल विलन की याद दिलाता है, जिसमें ब्रुटैलिटी भी भर भर के है एंड एक इमोशनल एंगल भी, जो अपनों के बारे में सोचता भी है और अपनों को बिना सोचे मार भी सकता है। जब इस सीरीज का लास्ट एपिसोड आया तो मुझे पता नहीं क्यों वो थोड़ा बॉलीवुड स्टाइल लगने लग गया था कि विलन ने हीरोइन की माँ बहन को किडनैप कर लिया है, अब हीरोइन की मदद करने कुछ ऐसे लोग आएंगे जो इमोशनली उससे अटैच्ड है, लड़ाई होगी, हीरोइन जीतेगी, विलन की हार वगैरह वगैरह। लेकिन स्टिल एक नॉर्मल शो के तौर पर आप इसे एंजॉय कर सकते हो। इवन दो आप Marvel के फैन नहीं भी हो या बहुत ज्यादा कुछ पता नहीं है और बस हॉकाई की सीरीज देख रखी है तो भी आप इस शो को समझ सकते हो। हालांकि ये Marvel का कोई बहुत अल्टीमेट वर्क नहीं है, it's just a spotlight show जिसके बारे में जानने या ना जानने से आगे आने वाली फिल्म्स या सीरीज को समझ नहीं पाओगे, ऐसा नहीं होगा। बट स्टिल क्योंकि Marvel है भाई, इसकी हर सीरीज या मूवीज फेज वाइज आगे बढ़ती रहती है एंड हर फेज को इनकी मूवीज एंड सीरीज के साथ कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से कनेक्ट किया ही जाता है। तो Marvel के बड़े वाले फैंस हो तो मिस नहीं करना। बाकी ओवरऑल सीरीज 16 प्लस है तो 16 के अंदर हो तो ना देखे। कोई एकदम वल्गैरिटी नहीं है कि फैमिली के साथ भी ना देख पाओ, देख सकते हो, बस बच्चों को दूर रखना। Overall series one time watch जरूर है। सो मेरे तरफ से इस शो को 3 आउट ऑफ 5 स्टार्स। और हाँ, मैन मैटर्स का hair growth serum roll on जो कि मैं खुद भी यूज करता हूं, मेरे डिस्क्रिप्शन के लिंक से जाकर बाय जरूर कर लेना। मिलता है अगले वीडियो में, बाय।